जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। सो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का ये सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तों वीडियो अपने मित्रों तक शेयर जरूर कर दें, ठीक है। और जिन भी साथियों ने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया वो सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तों, जहां पर आपको 2020 टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री में मिलती है दोस्तों। आप चाहते हैं कि साहित्य के दोस्तों आप टेस्ट लगाएं, व्याकरण के टेस्ट लगाएं, तो इस फ्री वाली टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं। लेकिन विकल्प है, प्रश्न उठता है कि कैसे जुड़ें। तो दोस्तों आपको करना क्या है, सेल्फ स्टडी क्लासेस को ऐप डाउनलोड को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, है ना। उस ऐप में जाकर के दोस्तों आप देख सकते हैं कि वहां पर आपको बहुत सारे टेस्ट करवा दिए गए हैं। आप उन टेस्टों को स्वयं लगा करके अपना आकलन कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे इतने जि-, जितने भी हमारे साथी हैं जिनको पढ़ना है हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण, वो जुड़ जाएं। जिन भी साथियों को पेड कोर्स में एडमिशन लेना है वो मॉडल पेपर दोस्तों टीजीटी पीजीटी का मॉडल पेपर पढ़ सकते हैं, 3000 प्रश्नों की टेस्ट सीरीज पढ़ सकते हैं, हिंदी साहित्य का निचोड़ कोर्स भी पढ़ सकते हैं दोस्तों, जो मात्र एक हजार रुपए में दोस्तों आपके लिए ये जो है रखा गया है, है ना। तो जिन भी साथियों को जुड़ना है, जिन भी साथियों को दोस्तों पढ़ना है वो पढ़ें और दोस्तों इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें, है ना। चलिए तो यहां पर आज अपन स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। दोस्तों आपको बताना है जुगलमान चरित नामक ग्रंथ के लेखक कौन है, ये आपको चयन करना है। नंददास हैं, कृष्णदास हैं, चतुर्भुज दास या फिर छीत स्वामी हैं। दोस्तों आज रात्रि 12 बजे एक कोर्स लॉन्च होगा और वो कोर्स होगा मात्र टीजीटी पीजीटी के लिए, है ना, जिसमें दोस्तों आप एडमिशन ले सकते हैं मात्र 599 में, जिसमें आपको निचोड़ क्लासें मिलेंगी, निचोड़ क्लासें, रिकॉर्डेड क्लासें मिलेंगी, टेस्ट मिलेंगे, ट्रिकी वीडियो मिलेंगे और साथ ही दोस्तों डाउट्स वाले वीडियो मिलेंगे, ठीक है। तो ये मात्र आपके टीजीटी पीजीटी के लिए 15 दिन के लिए कोर्स रखा गया है दोस्तों। तो जिन भी साथियों को इच्छुक हैं वो नंबर है नीचे, व्हाट्सअप कर सकते हैं दोस्तों। व्हाट्सअप नंबर भी आपको पता है कौन सा है, बासठ तिरसठ, ये व्हाट्सअप नंबर है, है ना, तैतीस जीरो पांच छियासी, है ना। इस पर आप संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। तो जितने भी हमारे साथी हैं सभी संपर्क करें। जुगलमान चरित नामक ग्रंथ के लेखक कौन है, ये व्हाट्सएप नंबर पर नीचे लाइन में नंबर चल रहा है, आपको पता है सर कृष्णदास है, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज किसने कहा है? मास्टर कैडर के लिए तो चला ही रहा है कोर्स, मास्टर कैडर के लिए चल रहा है, मास्टर कैडर वाले दोस्तों पढ़ सकते हैं। अब आपको बताना है सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज किसने कहा है। इन क्वेश्चनों तक अपन ने कल पढ़ा था, आपको बताना है। बताएं किसने कहा पुष्टि मार्ग का जहाज़? वल्लभाचार्य ने। पैड वालों के लिए नहीं, पैड वालों के लिए नहीं लेना है, जिन्होंने कोर्स नहीं लिया है, जिनको दोस्तों टीजीटी पीजीटी की तैयारी मात्र पंद्रह दिन में करनी है, उनके लिए रिकॉर्डेड कोर्स लॉन्च हो रहा है। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ किसने कहा? उत्तर चला जाएगा विट्ठल नाथ ने, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। कलगी बाजरे की सत्य और शब्द है ना। और दोस्तों जितना तुम्हारा सच है कविताओं के रचनाकार कौन है? ये चार विकल्प हैं, कलगी बाजरे की, है ना, सत्य और शब्द, जितना तुम्हारा सच है, ये कविताओं के रचनाकार आपको चयन करना। मुक्तिबोध है, रघुवीर सहाय है, अज्ञेय हैं या फिर आलोक धनवा, कौन माने जाते हैं? प्रश्न क्रमांक 626 और 626 में आपका बिल्कुल सही आंसर जाता है। क्या जाता है? बिल्कुल राइट आंसर बता दिया है कि सर ए रचनाकार कौन है? अज्ञेय जी, यानी सी नंबर, ठीक है, वेरी गुड। कवियों का कवि किसे कहा जाता है दोस्तों? कवियों का कवि किसे कहा जाता है? जल्दी से बताना है, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। कवियों का कवि किसे कहा जाता है? मात्र पंद्रह दिन में भी आप अच्छा दोस्तों पढ़ सकते हो, अच्छा रिवीजन कर सकते हो, अच्छा पढ़ सकते हो, ठीक है। यहां पर आपको बताना है, उत्तर बताना है सभी लोग, कवियों का कवि किसे कहा जाता है? कवियों का कवि शमशेर, रघुवीर सहाय, अज्ञेय या फिर निराला को। कवियों का कवि किसे कहा जाता है? ये उत्तर आपको बताना है, बताएं। और राइट आंसर है आपका शमशेर बहादुर, ठीक है। इन्हें दोस्तों कवियों का कवि कहा जाता है। नई कविता में लघु मानव की प्रतिष्ठा के विचार, प्रतिष्ठा का विचार किसने रखा है दोस्तों नई कविता में? ये क्वेश्चन बताना, नई कविता में लघु मानव की प्रतिष्ठा का विचार किसने रखा है? मुक्तिबोध ने, शाही, अज्ञेय या फिर भारती। चार विकल्प हैं, चार में से आपको चयन करना है। वीडियो को लाइक एक बार जरूर कर दें और आपका बिल्कुल सही आंसर यहां भी जाएगा शाही, यानी कि दोस्तों विजय देव नारायण शाही, वेरी गुड। अब यहां पर बताना है बापू की कुटिया में के लेखक कौन है? बापू की कुटिया में, बापू की कुटिया में सभी लोग आ चुके हैं दोस्तों, बताएं बापू की कुटिया में इसके लेखक कौन माने जाते हैं? और बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है, फटाफट से सभी लोग आंसर बताएंगे। बापू की कुटिया में इसके जो लेखक माने जाते हैं दोस्तों वो कौन माने जाते हैं? बेनीपुरी। बेनीपुरी यानी कि आपका डी नंबर बिल्कुल सही है। नेता नहीं नागरिक चाहिए निबंध के रचनाकार कौन है, है ना। यहां तक अपन ने कल पढ़ा था दोस्तों, नेता नहीं नागरिक चाहिए निबंध के रचनाकार कौन है? दिनकर, श्रीलाल शुक्ल, अज्ञेय या फिर बेनीपुरी। तब आपने उत्तर बताया था कि सर नेता नहीं नागरिक चाहिए दिनकर, ठीक है, वेरी गुड। निबंध कृति आलोक पर्व के रचनाकार कौन है? आलोक पर्व, फटाफट से उत्तर बताना है सभी लोगों को। 631 का आंसर आलोक पर्व के रचनाकार कौन है? कई बार मैंने बताया आपको एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, अपने मित्रों तक शेयर करना है। आलोक पर्व के रचनाकार कौन है, ये आपको उत्तर बताना है और राइट आंसर जाता है हजारी प्रसाद द्विवेदी, यानी ए नंबर। वैष्णव की फिसलन के लेखक कौन है? वैष्णव की फिसलन के लेखक कौन माने जाते हैं? जल्दी से बताएँ। वैष्णव की फिसलन के लेखक, और आपने राइट आंसर चुना है बोले सर हरिशंकर परसाई। चार नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, फटाफट बताना है आपको। वैष्णव की फिसलन हरिशंकर परसाई, वेरी गुड। अगला देखो, निबंध संग्रह कस्तूरी मृग के रचनाकार कौन है? कस्तूरी मृग, कस्तूरी मृग के रचनाकार कौन माने जाते हैं? विवेकी राय, कुबेरनाथ राय, या फिर शरद जोशी, या फिर शिव प्रसाद। कस्तूरी मृग किसकी रचना है? कमेंट में आपको लिखना है, वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहना है, शेयर कर दें अपने मित्रों तक एक बार। और कस्तूरी मृग जो निबंध संग्रह है दोस्तों, इसके रचनाकार कौन है? अच्छा आंसर आ गया है क्या? शिव प्रसाद सिंह, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर। ऐतिहासिक कहानियों की परंपरा का शुभारंभ किसने किया दोस्तों? प्रश्न क्रमांक 634 में आपको चयन करना है, जल्दी से चयन करें। ऐतिहासिक कहानियों की परंपरा की शुरुआत किसने की है? किसने की है ऐतिहासिक? जल्दी से बताएँ। ऐतिहासिक परंपरा की शुरुआत किसने की है? ऐतिहासिक कहानियों की परंपरा, और राइट आंसर है आपका वृंदावन लाल वर्मा, यानी कि दोस्तों आपका जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही है। वर्ग संघर्ष के आधार पर सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक स्थितियों का चित्रण करने वाली कहानी कौन सी है? वर्ग संघर्ष के आधार पर बताना है दोस्तों। वर्ग संघर्ष के आधार पर ऐतिहासिक कहानियों, सामाजिक और आर्थिक कहानियों का चित्रण करने वाली जो कहानी है वो कहानी कौन सी है? सतमी के बच्चे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर। अगला क्वेश्चन, आलोचना कृति निराला की साहित्य साधना कितने भागों में प्रकाशित है दोस्तों? है ना, ये आपको पता है निराला की साहित्य साधना, निराला की साहित्य साधना ये कृति है और इस कृति के रचनाकार कौन माने जाते हैं? आपको पता है रामविलास शर्मा। निराला की साहित्य साधना रामविलास शर्मा की रचना है और ये कितने भागों में प्रकाशित है? अच्छा क्वेश्चन बताना है, सेशन स्टार्ट हो चुका है दोस्तों आज का, है ना। यहीं से अपन को पढ़ना था और यहीं से आपको बताना भी है। सभी लोग लाइक जरूर कर दें दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें। जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना है वो कोर्स में एडमिशन जरूर ले लें।
और बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आपके लिए मात्र पंद्रह दिनों का एक दोस्तों है ना कोर्स आ रहा है, उस कोर्स को आप लोग कवर कर लो, बहुत सारी चीजें कवर हो जाएंगी, है ना। तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा तीन भागों में, यानी टू नंबर आपका बिल्कुल सही है। डॉक्टर नगेंद्र रस चेता तथा रस दृष्टा है, किसने कहा? डॉक्टर नगेंद्र रस चेता तथा रस दृष्टा है, ये किसने कहा है? सुमित्रा नंदन पंत ने, महादेवी वर्मा निराला या फिर जयशंकर प्रसाद ने? बताएं। डॉक्टर नगेंद्र रस चेता तथा रस दृष्टा है, ये आपको बताना है। सतमी के बच्चे राहुल सांकृत्यायन, है ना। प्रश्न क्रमांक छह सौ सैंतीस में सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहे, सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों और बेल आइकन को दबा देना ताकि इंफॉर्मेशन आपका जो है समय पर पहुंच सके। डॉक्टर नगेंद्र रस चेता तथा रस दृष्टा है, ये किसने कहा है? तब आपका सीधा आंसर जाएगा दोस्तों, है ना, क्या जाएगा? ये कहा है दोस्तों अपने किसने? पंत जी ने कहा है, सुमित्रा नंदन पंत जी ने। एक नंबर जिन्होंने बताया उनका आंसर बिल्कुल परफेक्ट है, है ना। कौन सी गीति काव्य की विशेषता विशेषता नहीं है? गीति काव्य की विशेषता कौन सी नहीं है? गीति काव्य, गीति काव्य बताना है, गीति नाट्य नहीं बताना। गीति काव्य की विशेषता कौन सी नहीं है? संगीतात्मकता, कोमलकांत पदावली, वस्तु व्यापार वर्णन, स्वानुभूति की अभिव्यक्ति। यानी कि प्रश्न क्रमांक 638 में गीति काव्य की विशेषता कौन सी नहीं मानी जाती, इसका आंसर आपको चयन करना है। वीडियो को लाइक कर दे एक बार, जल्दी से शेयर कर दो और सीधा सीधा आंसर आपका जा रहा है दोस्तों कि कौन सी गीति काव्य की विशेषता नहीं है। और बहुत अच्छा क्वेश्चन, बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों, वस्तु व्यापार वर्णन, सी नंबर बिल्कुल सही, तीन नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कौन सी विशेषता नई कविता की नहीं है दोस्तों? नई कविता की विशेषता कौन सी नहीं है, इनमें से बताना है। बताएं, अनुभूति की प्रामाणिकता, नया भावा बोध और नया शिल्प, छंदों का बंधन, क्षण बाद में विश्वास। बताएं कौन सी विशेषता नई कविता की नहीं है? नई कविता की विशेषता कौन सी नहीं मानी जाती? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, आपसे पूछा जाता है, हमेशा पूछे जाएंगे ऐसे प्रश्न और बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन बताता है। सभी लोग आंसर बताएंगे। शिल्पी शुक्ला जी, अर्थदीप जी बताएं कौन सी विशेषता नई कविता की नहीं है। और बहुत अच्छा आंसर आपने बताया है कि सर छंदों का बंधन, यानी सी नंबर, वेरी गुड, बिल्कुल राइट, बहुत बढ़िया। रचना में से किस रचना के काव्य नायक राम हैं? बताइए किस रचना के नायक राम हैं? किस रचना के नायक राम हैं दोस्तों बताएं। संशय की एक रात के, रश्मि रति विष्णु प्रिया या फिर कनुप्रिया के।
किस रचना के दोस्तों नायक राम है, आपको बताना है। और यहां पर प्रश्न क्रमांक 640 का आंसर बताना है। सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा। रचनाओं में से किस रचना के काव्य नायक राम हैं? संशय की एक रात, रश्मिरथी, विष्णुप्रिया या फिर कनुप्रिया। और सभी लोगों को पता है कि सर ये नंबर लगा दो, नरेश मेहता की संशय की एक रात के नायक राम है। हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्य धारा में देखने को मिलती है उस धारा को क्या कहते हैं दोस्तों? मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्य धारा में देखने को मिलती है उस काव्य धारा को क्या कहा जाता है? प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, जनवाद या फिर आकविता, क्या कहा जाता है बताएं। हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्य धारा में देखने को मिलती है उस काव्य धारा का नाम क्या है वो आपको बताना है। और बहुत बढ़िया आंसर आया कि सर मार्क्सवाद से प्रभावित अगर कोई वाद है हिंदी में तो वो है प्रगतिवाद, और प्रगतिवाद के प्रवर्तक आपको बताना है। जल्दी से सभी लोग बताएंगे प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं। और यहां पर दोस्तों मधुशाला का प्रकाशन वर्ष भी आपको बताना है। मधुशाला का प्रकाशन वर्ष क्या है बताएं। ये हरिवंश राय बच्चन की दोस्तों रचना मानी जाती है। मधुशाला, मधु कलश, मधुबाला, ये रचना इनकी मानी जाती है हरिवंश राय बच्चन की। और यहां पर मधुशाला का प्रकाशन वर्ष क्या है। और एक क्वेश्चन और आपको दिया गया है, प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, ये आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे। मधुशाला का प्रकाशन वर्ष है तो क्या है बताएं। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे। और सभी को पता है कि सर प्रगतिवाद के प्रवर्तक की अगर बात करोगे तो पंत को माना जाता है दोस्तों। किसको माना जाता है? सुमित्रा नंदन पंत को प्रगतिवाद का प्रवर्तक माना जाता है। जबकि प्रगतिवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था किसने? मुक्तिबोध ने। मुक्तिबोध ने किया था, ये भी अपन को याद करना है। और यहां पर बिल्कुल सही आंसर है मधु मधुशाला का दोस्तों 1935, जो आपका राइट आंसर चला जाता है एक की तरफ, एक नंबर आपका बिल्कुल सही है। लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दो एक बार। कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है बताएं। निहार, रश्मि, नीरजा या फिर गुंजन। कौन सी रचना महादेवी जी की नहीं है? महादेवी जी का जन्म हुआ था 1907 को। सात को हुआ था दोस्तों कि नहीं हुआ? हुआ था, क्योंकि महादेवी हमारे साथ हैं बोले, है ना। कोई साथ दे ना दे महादेवी तो हमारा साथ जरूर देंगी, है ना। तो यहां पर बताना है कि कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है और आपका उत्तर चला जाएगा गुंजन, है ना। निहार, रश्मि, नीरजा, सांदगीत, दीपशिखा, सप्तपर्णा, यामा, ये सभी रचनाएं महादेवी की हैं, बाकी गुंजन रचना इनकी नहीं है। सरोज स्मृति किस श्रेणी की रचना है? सरोज स्मृति बताना है दोस्तों, बताएं। ये निराला की रचना मानी जाती है दोस्तों, निराला, निराला सबसे निराला, नए पत्ते इनकी एक बहुत श्रेष्ठ रचना है निराला जी की। और सरोज स्मृति किस श्रेणी की रचना है? विरह गीत है, शोक गीत है, प्रेम गीत है या फिर बाल गीत है? और बहुत अच्छा प्रश्न है, सरोज स्मृति किस श्रेणी की रचना है? और सीधा उत्तर जाएगा शोक गीत। क्या है दोस्तों? शोक गीत माना जाता है, यानी आपका जो टू नंबर है वो बिल्कुल सही है। सरोज स्मृति किस श्रेणी की रचना है? तो ये शोक गीत है। बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। कामायनी के प्रथम सर्ग का शीर्षक क्या है? कामायनी के प्रथम सर्ग का शीर्षक क्या है? श्रद्धा, आशा, लज्जा या फिर चिंता। कामायनी के प्रथम सर्ग का शीर्षक क्या है ये आपको बताना है। कामायनी के प्रथम सर्ग का शीर्षक क्या माना जाता है? और सभी लोगों को लगभग पता है कि सर ये कामायनी जो है, ये कामायनी जो है ये महाकाव्य है और ये 1935 में लिखा गया था। कामना नाटक के आधार पर ये लिखा गया है दोस्तों, है ना। आपको पता होगा इसमें कितने सर्ग हैं? बोले सर पंद्रह सर्ग हैं। पंद्रह सर्ग में सबसे पहला सर्ग आता है चिंता, यानी डी नंबर। तुलसीदास किसकी काव्य रचना है? तुलसीदास किसकी काव्य रचना है, है ना। बोले सर तुलसीदास तो एक कवि हैं। मैंने कहा बिल्कुल सही है, तुलसीदास एक कवि हैं, लेकिन तुलसीदास एक खंड काव्य कृति भी है दोस्तों, है ना। और ये खंड काव्य कृति किसकी है? और आपका बिल्कुल सही सही जवाब आ रहा है। लाइक जरूर करते जाएं। टिप टॉप यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे वीडियो आ रहे हैं, टिप टॉप सर्च कर लेना, एग्जाम पर यूट्यूब चैनल पर आ रहे हैं दोस्तों। और यहां पर तुलसीदास किसकी काव्य रचना है? सीधा उत्तर आपका जाएगा किसकी है? सभी लोगों ने बता दिया निराला जी की, है ना। ये नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर। हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से कौन सा युग में, कौन सा युग में सर्वाधिक महत्वपूर्ण युग है? कौन सा युग सर्वाधिक महत्वपूर्ण है दोस्तों हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से? हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से कौन सा युग सर्वाधिक महत्वपूर्ण है ये आपको बताना है। ऐसे कितने साथी हैं जिन्होंने दोस्तों अभी तक कोर्स में एडमिशन नहीं लिया, जिन्होंने अभी तक दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड नहीं किया। मात्र पंद्रह दिन का एक कोर्स लॉन्च हो रहा है टीजीटी के लिए। आप पंद्रह दिन में भी बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इस कोर्स का प्राइस है दोस्तों पांच सौ निन्यानवे, है ना।
इसकी, इसमें दोस्तों आपको टेस्ट भी मिलेंगे। इसमें दोस्तों आपके लिए क्या मिलेंगे, इसमें आपके लिए निचोड़ क्लास के रिकॉर्डेड वीडियो भी मिलेंगे, है ना। और इसमें दोस्तों आपके लिए बहुत सारी चीजें मिलने वाली हैं। तो जो भी साथी पंद्रह दिन में, लास्ट पंद्रह दिन में तैयारी करना चाहता है, अंतिम पंद्रह दिन की, वो इस कोर्स में एडमिशन लेकर के पढ़ सकते हैं। मानकीकरण की बात होती है तो यहां पर उत्तर हो जाता है द्विवेदी युग, है ना, क्योंकि द्विवेदी युग में दोस्तों आपको पता होगा महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बहुत ही हिंदी के लिए बहुत प्रयास किए हैं। किसान के रचनाकार कौन है, यानी कि किसान किसकी कृति मानी जाती है, किसान किसकी कृति मानी जाती है, मैथिली शरण गुप्त की, हरिऔध प्रसाद या फिर दोस्तों निराला। किसान के रचनाकार कौन माने जाते हैं, किसान के रचनाकार आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे, वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना और दोस्तों अपने मित्रों तक शेयर कर देना, है ना। किसान के रचनाकार कौन है ये आपको चयन करना है और बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बोले सर किसान मेथी बोता है, व्यापारी तो नहीं बोता मेथी, कौन बेता है, मेथी बोता है किसान, किसान बोता है मेथी, तो मैथिली शरण गुप्त, यानी कि आपका एक नंबर जो है वो बिल्कुल सही है, एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। दिवस का अवसान समीपता, गगनता कुछ लोहित हो चला, किस कवि की पंक्ति है, ये किस कवि की पंक्ति है, दिवस का अवसान समीपता, ये पंक्ति बतानी है। इस पंक्ति के रचनाकार कौन है, मैथिली शरण गुप्त हैं, निराला, हरिऔध या फिर प्रसाद हैं। ये दिवस का अवसान समीप था, इसकी बताना है। गगन था कुछ लोहित हो चला, ये जो पंक्ति है इस पंक्ति के रचनाकार कौन है, सभी लोग बताना है दोस्तों। वीडियो को लाइक कर देना, self study classes app download कर लेना, ऐप को जरूर डाउनलोड करना है। और यहां पर दिवस का अवसान समीपता ये आपसे पूछा गया, आपने उत्तर बताया कि ये जो पंक्ति है ये पंक्ति किसकी है, हरिऔध की, यानी तीन नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आचार्य शुक्ल के अनुसार स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? आचार्य शुक्ल के अनुसार स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक बताना है, शुक्ल के अनुसार बताना है दोस्तों। बताइए, आपको पता होगा कि छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था मुकुटधर पांडे ने, है ना। स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? मुकुटधर पांडे ने। लेकिन आपको पता होगा कि स्वच्छंदतावाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? बोले सर वो माने जाते हैं श्रीधर पाठक, यानी आपका जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही है। जिन्होंने भी बताया उनका आंसर सही है, लाइक कर दो एक बार। उद्धव शतक में कितने छंद हैं? उद्धव शतक के रचनाकार, सबसे पहले तो रचनाकार आपको बताना है कौन है, फिर इसमें छंद बताना है कि इसमें छंद कौन, छंद बताना है छंद कितने हैं।
116, 120, 130 या फिर 135। उद्धव शतक में कितने छंद हैं? जल्दी से आपको चयन करना है। एक बार वीडियो को लाइक करते हुए शेयर कर दो अपने मित्रों तक और इस सेशन से जुड़े रहो। रोज 9 बजे ये सेशन होता है दोस्तों, है ना। उद्धव शतक में कितने छंद हैं जल्दी से आपको बताना है और सीधा आंसर जाता है। आंसर बताना है कितने छंद हैं और ये रचना किसकी है वो भी आपको बताना है, जबकि आपका यहां पर 116 तो बिल्कुल सही है। उद्धव शतक के रचनाकार नहीं बताया अभी तक किसी ने। देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में किस युग के लेखकों की दृष्टि व्याकरण के नियमों पर अच्छी तरह नहीं जमी थी? बताएं, रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में किस युग के लेखकों की दोस्तों दृष्टि व्याकरण के नियमों पर अच्छी तरह नहीं जमी थी, ये आपको बताना है। और बिल्कुल सही आंसर आया है अधिकांश लोगों का, बहुत बढ़िया, है ना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में किस युग के कवियों की दृष्टि व्याकरण के नियमों पर अच्छी तरह नहीं जमी थी? बताएं, किस युग के कवियों की नहीं जमी थी? द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, छायावाद या फिर प्रगतिवादी युग। प्रश्न क्रमांक अच्छा है, लाइक करते रहें सभी लोग, शेयर करते रहें। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें, आज ही डाउनलोड करना है आपको। और बहुत सारा आंसर आ रहा है सभी लोगों का, वेरी गुड आंसर। भारतेंदु हरिश्चंद्र, यानी कि आपका टू नंबर, सॉरी भारतेंदु युग है ना, जिसके प्रवर्त दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र जी है ना, इनके नाम पर इसका नाम डला था। और इस भारतेंदु युग के कवियों की दोस्तों दृष्टि व्याकरण के नियमों पर अच्छी तरह नहीं जमी थी, ये कथन है किसका? रामचंद्र शुक्ल जी का, है ना। राजा जयसिंह के दरबारी कवि कौन थे? राजा जयसिंह के दरबारी कवि कौन थे आपको बताना है। भूषण थे, बिहारी मतिराम या फिर सेनापति। राजा जयसिंह के दरबारी कवि आपको चयन करना है। लाइक करते रहें दोस्तों, अपने मित्रों तक शेयर कर दो। और बहुत बढ़िया ये सेशन होता है। टिप टॉप यूट्यूब चैनल और एग्जामपुर यूट्यूब चैनल को जरूर देखें दोस्तों, आपके लिए भरपूर मटेरियल उपलब्ध है, है ना। और स्पेशल सीरीज भी चल रही है वहां पे, लाइव क्लास 10 बजे भी आती है दोस्तों एग्जामपुर में, एग्जाम पार में, है ना। राजा जयसिंह के दरबारी कवि कौन थे आपसे अगर पूछा गया तो आपने लगा दिया बिहारी, और बोले सर गागर में सागर भरने वाला अगर कोई कवि था तो वो कवि था बिहारी। और आपको बताना है कि बिहारी का जन्म कब हुआ था। जल्दी से कमेंट आना चाहिए फटाफट से। ग्वाल कवि किस काल के कवि हैं? ग्वाल कवि किस काल के कवि हैं ये बताए। ग्वाल कवि फटाफट से बताना, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल या फिर आधुनिक काल। और ऐसे कितने साथी हैं जिन्होंने प्ले स्टोर में जाकर के सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड नहीं किया?
सभी लोग करें, आज नहीं तो कल आपके लिए जरूर दोस्तों उपयोगी बनेगा। आप दोस्तों जूनियर टेट की तैयारी करेंगे, आगे आने वाले एलटी ग्रेड की तैयारी करेंगे तो भी सेल्फ स्टडी क्लासेस आपकी हेल्प करेगा, है ना। इस प्रकार से सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें, जहां पर 2020 टेस्ट सीरीज तो बिल्कुल फ्री चलाई जाती है आप लोगों के लिए। ग्वाल कवि का अगर आपसे माने तो दोस्तों आपका उत्तर हो जाएगा यहां पर कि ग्वाल कवि रीति काल के कवि हैं, यानी 3 नंबर आपका सही है। क्वेश्चन और है आपका, रीति काल के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? जल्दी से बताएं, कमेंट में लिखना, ये क्वेश्चन कई बार आया है। रीति काल के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं और रीति काल का वह कौन सा कवि है जो अपनी मात्र एक रचना लिख करके, एक रचना के माध्यम से, एक रचना के बल पर हिंदी साहित्य में अमर हो गया? वो ऐसा कवि कौन सा है दोस्तों, बताएं। रीति काल का वह ऐसा कौन सा कवि है, कौन सा कवि है ये आपको बताना है, जो मात्र अपनी एक रचना के बल पर हिंदी साहित्य में अमर हो गया। और वो कवि आपको भी पता है और आपको बिल्कुल सही उत्तर बताओगे और राइट आंसर हो जाएगा बिहारी, बिल्कुल सही है। आपको पता है दोस्तों, सभी लोगों को पता है कि सर क्या हो जाता है, है ना। आपको पता है कि जो दोस्तों रीति काल है, रीति काल के प्रवर्तक माने जाते हैं कौन? केशव दास। कौन माने जाते हैं? Keshav Das. Very good answer. उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का श्रेय, उत्तर भारत में भक्ति, भक्ति का प्रसार करने का श्रेय किसको जाता है? आपको कमेंट में लिखना है दोस्तों, उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का श्रेय किसको जाता है? चार विकल्प हैं, शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, रामानंद या फिर मध्वाचार्य। इन चार विकल्पों में से हमें चयन करना है। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का जो श्रेय जाता है वो किस कवि को जाता है, ये आपको चयन करना है। अच्छा प्रश्न है, जल्दी से बताएं। अपन ने पढ़ा है ना कि भक्ति द्रविड़ उपजी लाए रामानंद। रामानंद के बारे में पढ़ते हैं कि सर रामानंद ने रामावत संप्रदाय की स्थापना की थी। रामानंद के 12 शिष्य थे दोस्तों, 12 शिष्यों में एक कबीर भी थे, है ना। आपको पता होगा कि कबीर निर्गुण पंथी थे, जबकि रामानंद दोस्तों सगुण पंथी माने जाते हैं। और यहां पर उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का जो श्रेय जाता है वो जाता है रामानंद जी को, यानी कि आपका 3 नंबर बिल्कुल सही है। गोस्वामी तुलसीदास की रचना कविता बली किस भाषा में लिखी गई? कविता बली किस भाषा में लिखी गई, ये आपका प्रश्न है। कविता बली, ये आपके चार विकल्प हैं। सभी लोग बताएं, जल्दी से बताना है कविता बली किस भाषा में लिखी गई। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करते रहें और इतनी दोस्तों तैयारी में सभी लोग लग जाएं, भरपूर तैयारी करें, जितना टाइम मिलता है तैयारी में कोई कसर नहीं छोड़नी है, ये आपको बताना है।
कि कविता बली की भाषा क्या है। और तुलसीदास की तो जब भी बात आती है अपन चर्चा करते हैं, चित्रकूट के घाट पे भाई संतन की भीड़ और तुलसीदास चंदन घिसे तिलक दे। तुलसीदास के बारे में पढ़ते बोले सर अगर राम और मंगल आ जाए, है ना, इनकी रचनाएं जो बारह प्रमाणिक रचनाएं मानी है, इन रचनाओं में अगर राम और मंगल आ जाए तो उनकी भाषा अवधी, और जिनमें राम और मंगल ना आए उनकी भाषा ब्रज। अब कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, यहां पर ब्रज लगा दो, ब्रज लगा दिया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों के लक्षण, संत महंतों के लक्षण दोस्तों, लक्षण वर्णित हैं, बताएं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, संत महंतों, और इसको अपन ने कैसे याद किया था कि सर संतों और महंतों को वैराग्य होता है, है ना, जब भी वो संत और महंत बनते हैं। तो इतना अच्छा क्वेश्चन है, मैंने कई बार आपको बताया भी है कि तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों के लक्षण वर्णित किए गए हैं, तो आपको बताना है कि इसका आंसर क्या है दोस्तों, किस रचना में है? वैराग्य संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्न, पार्वती मंगल या फिर जानकी मंगल। और ऐसे कितने साथी हैं जिनको मात्र टीजीटी पीजीटी पंद्रह दिन के कोर्स में एडमिशन लेना है। पंद्रह कोर्स के पंद्रह दिन के कोर्स में दोस्तों जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, है ना, एग्जाम के लास्ट पंद्रह दिन, है ना, एडमिशन लेकर के दोस्तों अच्छा अध्ययन अभ्यास कर सकते हैं। तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों के लक्षण हैं? तो बोले सर वैराग्य होता है संतों को जब भी वो संत बनते हैं, तो वैराग्य संदीपनी, वैराग्य संदीपनी, ये नंबर आपका बिल्कुल सही है। सूफी काव्यधारा के पहले कवि कौन है? बहुत अच्छा प्रश्न है। आज अपन सूफी काव्यधारा पढ़ते हैं दोस्तों, बताएं सूफी काव्यधारा अपन ने पढ़ा था आज। सूफी काव्यधारा में अपन ने तीन चीजों को पकड़ा था और वो तीन चीजें आपको हमेशा याद करनी है कि सूफी काव्य जो लिखा गया प्रायः मुसलमान कवियों के द्वारा लिखा गया, है ना। सूफी काव्य प्रायः अवधी भाषा में लिखा गया, है ना, ये भी आपको पता है। और सूफी काव्य की जो रचनाएं हैं दोस्तों वो कैसी हैं? प्रायः प्रबंधात्मक रचना है। ये तीन चीजों को आपको पकड़ना है सूफी काव्य में, है ना। और सूफी काव्य धारा के पहले कवि कौन माने जाते हैं, अगर ऐसा आपसे पूछा जाए तो आपको उत्तर बिना संकोच के लगा देना है, कौन सा? मुल्ला दाऊद। और मुल्ला दाऊद की रचना कौन सी है? बोले सर चंदायन है। कौन सी रचना है? चंदायन। और दोस्तों आपको बताना है कि चंदायन को हिंदी की, चंदायन को सूफी काव्य धारा की प्रथम रचना किसने माना है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि चंदायन को सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना मानने वाले जो विद्वान हैं वो विद्वान कौन है? मुल्ला दाऊद की रचना चंदायन, ये सभी को पता है। सूफी काव्यधारा के प्रथम कवि हैं दोस्तों मुल्ला दाऊद। आपको राइट आंसर पता है, लेकिन आपको चयन करना है कि चंदायन को सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना वाले मानने वाले जो विद्वान हैं, जो आचार्य हैं दोस्तों, जो कवि लेखक हैं, वो कौन है? जल्दी से चयन करें। मधुमालती किसकी रचना है? मधुमालती दोस्तों आप लोग पढ़ते हो और मैंने कई बार आपको बताया है कि कई लोगों का तो मधु से ही क्या होता है? मंझन होता है, है ना। तो सीधा सा आंसर है, अब तो आप हिंट मिल गई, आप लगा सकते हो मधुमालती किसकी रचना है। और बहुत अच्छा आंसर आया है कि सर राम कुमार वर्मा ने सूफी काव्य धारा की जो प्रथम रचना मानी है वो मानी है चंदायन, है ना। और दोस्तों आपको पता होगा गणपति चंद्रगुप्त ने हंसावली को माना, रामकुमार वर्मा ने चंदायन को माना, रामचंद्र शुक्ल ने दोस्तों मृगावती को माना और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने सत्यवती कथा को माना। ये चार कवियों को भूलना नहीं अपन को। मधुमालती किसकी रचना है ये आपसे अगर पूछा गया तो बोले सर मंझन की रचना है, यानी चार नंबर आपका बिल्कुल सही है। चौथा नंबर आपका राइट आंसर। पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम क्या है? यानी कि दोस्तों आपको पता है तो बताइए पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम क्या है? पद्मावत का रचनाकाल 1540 माना जाता है दोस्तों, है ना। पद्मावत हिंदी का प्रथम प्रमाणिक महाकाव्य माना जाता है। और आपको चयन करना है कि दोस्तों पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम क्या है, बताएं। और कितने दोस्तों ये अनुच्छेदों में विभक्त है, कितने भागों में इसको प्रकाशित किया गया, ये भी आप लोगों ने आज पढ़ा था। और आपको पता है कि सर इसके जो अनुच्छेद हैं इन्हें खंड कहा जाता है और इसमें कितने खंड हैं? संतावन खंड हैं, संतावन खंड हैं इसमें। और आपको पता है कि ये दो भागों में प्रकाशित है पद्मावत, है ना। इसके रचनाकार कौन है? बोले सर मलिक मोहम्मद जायसी। जायसी को जायसी क्यों कहा जाता है? बोले सर ये तो जायस के रहने वाले थे, बिल्कुल सही है। और आपको पता होगा कि इसके दो भाग कौन से हैं, एक तो है उत्तरार्ध और दोस्तों एक है पूर्वार्ध, है ना। और रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि पूर्वार्ध कल्पना पर आश्रित है और दोस्तों और जो उत्तरार्ध है इनका ऐतिहासिक है, ठीक है। नीमा किस कवि की माता का नाम है? नीमा बहुत अच्छा प्रश्न है। नीमा किस कवि की माता का नाम है? क्वेश्चन का आंसर सभी को बताना है। लाइक करते रहना, इस सीरीज से जुड़े रहना है। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप आज ही डाउनलोड कर लें। अगर अभी आप दोस्तों पहली बार चैनल से जुड़ रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर दबा देना, ठीक है। और नीमा किस कवि की माता का नाम है, ये आंसर भी आपको बताना है। लाइक तो करके ही जाना है। एक क्लास नौ बजे आपकी रोज होती है और आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों। नीमा किस कवि की माता का नाम है, ये आपको चयन करना है। नीमा किस कवि की माता का नाम है? सभी लोगों ने बता दिया कि सर कबीर दास लगा दो। और कबीर के बारे में आपको पता होगा कि कबीर का जन्म कब हुआ। कबीर दास दोस्तों, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भयानक कोई, और ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित होई। नीमा, नीमा दोस्तों कबीर की माता का नाम है। कबीर प्रथम रहस्यवादी कवि माने जाते हैं, आपको पता है, है ना। कबीर को बताना है कि इनका जन्म कब और कहां हुआ था? कमेंट में लिखिए फटाक से। संत हृदय नवनीत समाना किसकी उक्ति है? छह सौ तिरसठ का आंसर बताना है। संत हृदय नवनीत समाना ये उक्ति किसकी है? तुलसीदास की, सूरदास की, कबीरदास की या फिर मलूक दास की? संत हृदय नवनीत समाना ये कृति किसकी है? जल्दी से कमेंट में लिखना है। प्रश्न क्रमांक छह सौ तिरसठ है। लाइक कर देना और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लेना, है ना। ये कोर्स पांच सौ निन्यानवे का रखा गया दोस्तों, पांच सौ निन्यानवे का एक कोर्स रखा गया। इस कोर्स में आपके लिए दोस्तों अंतिम क्षण के लिए अंतिम निचोड़, अंतिम निचोड़ कोर्स आपके लिए रखा गया। जिन्होंने एक कोर्स में किसी भी कोर्स में एडमिशन नहीं लिया दोस्तों, वो इस कोर्स में एडमिशन लेकर के अध्ययन अच्छा कर सकते हैं और आपके मात्र पंद्रह दिन में तैयारी को बहुत बेहतर बना सकते हैं। संत हृदय नवनीत समाना उक्ति किसकी है? उक्ति है दोस्तों ये किसकी है? बोले सर ऐसी उक्ति तो तुलसीदास ही कहेंगे। तुलसीदास यानी कि एक नंबर आपका बिल्कुल सही है, वेरी गुड। संत काव्य परंपरा के अंतर्गत कवि का नाम आता है, यानी कि सीधा सीधा अगर हम पूछें यहां पर कि कौन सा ऐसा कवि है जो संत काव्य धारा से संबंधित है, जल्दी से बताएं कौन सा ऐसा कवि है जो संत काव्य धारा से संबंधित है? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास या फिर नंददास? बताएं, सभी लोग बताना है और उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। संत काव्य परंपरा के अंतर्गत कवि का नाम क्या है, यानी कि संत काव्य का कौन सा कवि है, और उत्तर आपका क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा कबीरदास। बोले सर ये संत काव्य धारा के प्रमुख कवि माने जाते हैं। अच्छा क्वेश्चन आपने बताया सी नंबर, चंडी चरित्र किसकी रचना है? चंडी चरित्र के रचनाकार कौन है? ये आपको गुरु गोविंद सिंह, अर्जुन सिंह, रामदास या फिर गुरु अंगद। चंडी चरित्र के रचनाकार कौन माने जाती है? क्वेश्चन तो कई बार आया है दोस्तों, एक क्वेश्चन आपको दे रहे हैं लेकिन हम कि गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था और कहां पर हुआ था ये भी आपको बताना है। गुरु नानक देव का जन्म कब और कहां पर हुआ था और चंडी चरित्र के रचनाकार अगर आपसे पूछा गया तो आपने लगा दिया है क्या? बहुत सारे लोग क्या लगा रहे चंडी चरित्र के रचनाकार कौन है? आंसर बताना है। प्रश्न बहुत अच्छा है और बहुत सारे लोगों ने बताया कि सर चंडी चरित्र के रचनाकार हैं Guru Gobind Singh. Very good answer, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन आपको बताना है गुरु नानक देव का जन्म कब और कहां हुआ था। बताएं सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित दूसरा सप्तक में कौन शामिल थी दोस्तों? उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित दूसरे सप्तक में कौन शामिल थी आपको बताना है। चार विकल्प हैं। दूसरा तार सप्तक कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ था, सभी को पता है। लेकिन एक चीज आपको पता होनी चाहिए कि अगर आप जूनियर टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, तो हिंदी साहित्य का एक हजार वाला कोर्स आपको लेना है।
अगर केवल आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो 599 का कोर्स जो मात्र दोस्तों आपके 15-20 दिन के लिए जो टीजीटी पीजीटी का पेपर होना उसके लिए लॉन्च किया जा रहा है, तो उसमें आप दोस्तों परचेस कर सकते हो, उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। और अगर आपका आगे जूनियर टेट एग्जाम भी है तो आप 1000 वाले हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स दोस्तों उसमें एडमिशन ले सकते हैं। जिनको मॉडल पेपर लगाना है वो मॉडल पेपर मात्र 350 का है, जिनको 3000 प्रश्नों की सीरीज लगानी है वो 350 की है, और जिनको केवल व्याकरण पढ़ना है वो दोस्तों 799 का कोर्स है, इसमें आप दोस्तों पढ़ सकते हो। और यहां पर आपका है कि दूसरे तार सप्तक हरि भवानी शकुन करे शेर नरे रघु धर्म करे, शकुन करे यानी कि शकुंतला माथुर, ये दूसरे तार सप्तक से संबंधित थी, यानी कि आपका 3 नंबर जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। वेरी गुड। घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्य धारा की दोस्तों प्रवृत्ति मानी जाती है? बताएं। प्रश्न क्रमांक 667 का आंसर आपको चयन करना है। घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की प्रवृत्ति मानी जाती है? जल्दी से एक बार लाइक जरूर कर देना। छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद या फिर इनमें से कोई नहीं। घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की दोस्तों प्रवृत्ति मानी जाती है? अच्छा क्वेश्चन है, शेयर करते रहें। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को आज ही डाउनलोड कर लें और सीधा सीधा आपका आंसर यहां पर जाएगा। घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की विशेषता है? ये प्रश्न आपसे अगर पूछा गया तो आपने भी उत्तर बिल्कुल सही बताया है कि सर ये विशेषता है प्रयोगवाद की। प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है दोस्तों 1943 से, है ना। तार सप्तक के प्रकाशन से माना जाता है, ये आपको पता है, है ना। तार सप्तक का प्रकाशन हुआ था दोस्तों कब? 1943 में, और इसी के प्रकाशन से ही प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है। लेकिन एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि प्रयोगवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? बताइए। धर्मवीर भारती की काव्य कृति कनुप्रिया में किसका, कनुप्रिया में किसका वर्णन है? कनुप्रिया में किसका वर्णन है? सबसे बड़ी बात तो यही है कि कानों को प्रिय लगता है धर्म, तो कनुप्रिया धर्मवीर भारती है ना। और धर्मवीर भारती की काव्य कृति कनुप्रिया में किसका वर्णन है? राधा के नवीन रूप का, सीता का दुख, मीरा या फिर दोस्तों रसिक प्रिया। ये आपको बताना है कनुप्रिया में किसका वर्णन है। सभी लोगों को आंसर चयन करना है। अच्छा क्वेश्चन है। 9:45 पर एक क्लास आएगी दोस्तों आपकी यथावत, जो 9:45 पर आती ना, 9:45 पीएम पर, उसको देख करके 10 बजे एग्जाम पार में लाइव क्लास आएगी, उसको देखिए, है ना। लेकिन देखते रहिए और निचोड़ क्लास से जुड़ जाइए। और कनुप्रिया में दोस्तों राधा का के नवीन रूप का इसमें वर्णन किया गया। ये कनुप्रिया रचना किसकी है? धर्मवीर भारती की है, आपको पता है। और दोस्तों ठंडा लोहा भी इन्हीं की कृति है, धर्मवीर भारती की। सभी लोग लाइक जरूर कर दें एक बार और शेयर कर दें दोस्तों वीडियो को।
और सभी साथी, जितने भी साथी इच्छुक साथी हैं, नीचे नंबर चल रहा है बासठ तिरसठ तैतीस जीरो पांच छियासी वाला व्हाट्सएप नंबर, उस पर बता सकते हैं कि सर हमें 599 वाला निचोड़ कोर्स सिर्फ टीजीटी पीजीटी के लिए चाहिए, तो आप उसमें कोर्स में एडमिशन लेकर के अध्ययन कर सकते हैं। और अगर आपको जूनियर टेट एग्जाम की भी तैयारी आप कर रहे हैं तो उसमें आपको 1000 वाला जो कोर्स है उसमें एडमिशन ले लें, फिर आपको अलग से कोई कोर्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। यहां पर मॉडल पेपर टीजीटी पीजीटी का 350 का है, है ना। 3000 प्रश्नों की टेस्ट सीरीज मात्र 350 की है। और दोस्तों बड़ा सरप्राइज आपके लिए है हिंदी साहित्य का निचोड़ कोर्स, जिसमें आपको 3000, 4000, 5000 नहीं भरना, जिसमें आपको मात्र 1000 रुपए देकर के दोस्तों इस कोर्स में एडमिशन लेकर के अपना अध्ययन बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो सभी साथी वीडियो को लाइक कर दें एक बार और दोस्तों शेयर करते रहें, है ना। और दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें, जहां पर आपके लिए निरंतर दोस्तों 2020 टेस्ट सीरीज तो कराई जाती है, साथ ही पेड कोर्स भी है, फ्री क्लासें भी बहुत सारी हैं, है ना। देवेंद्र जी, विजय लक्ष्मी, निष्ठा जी, ओम देव जी, अजय शर्मा जी, नामबार प्रमोद लालदास जी, रीता पूनम जी, दारसू बाल गोविंद जी, चंदा, है ना, लालदास आकांक्षा, अनिल कुमार जी, प्रिया जयंत जी, ममता उदय जी, अंकित जी, रश्मि जी, अर्चना, श्याम पंडित जी और दोस्तों अलका रानी जी, अनीता जी और सभी लोग बताएंगे, रोमा जी, तनु जी, लालदास, लवली, अनिल कुमार जी, आकांक्षा, बीनू जी, विश्वास मलिक जी, ठीक है। और अब 9:45 पर आपकी क्लास आने वाली है दोस्तों, वो वाली क्लास जरूर देखिएगा, है ना। बहुत सारी क्लासें आप लोगों के लिए प्रोवाइड की जा रही हैं निरंतर टिप टॉप यूट्यूब चैनल पर, एग्जाम पर यूट्यूब चैनल पर, self study classes YouTube channel पर और IAS study trick YouTube channel पर। इन चैनल से आप जुड़ सकते हैं, अपना अध्ययन कर सकते हैं निरंतर, है ना। तो आज के इस वीडियो के लिए सभी साथियों के लिए धन्यवाद। 599 वाले जितने भी हमारे साथी हों, जिनको भी एडमिशन लेना है कि सर हमें मात्र 20 दिन पढ़ना है, तो 20 दिन पढ़ना है और 20 दिन पढ़ करके दोस्तों अगर आप कुछ हासिल करना चाहते हैं, कुछ रिवीजन करना चाहते हैं, तो उस कोर्स में एडमिशन जरूर लें, है ना। नीरज जी, रीता जी, कश्मीर यादव जी, आकाश जी, अनीता प्रदीप जी, अभिषेक प्रेजेंट जी, है ना, प्रमिला, तनु जी, पूनम दारसू, कुबेर जी, मनीषा, कार्तिक जी, युवराज जी, कमल जी और पूजा जी, राजेश जी, बच्चन, मिथिलेश जी, सभी साथियों को धन्यवाद। सेल्फ स्टडी क्लासेस से जुड़ें, हमेशा वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। आज की इस वीडियो के लिए साथियों इतना ही। मिथिलेश जी, जय हिंद।